हेलो स्टूड़न वालकम टू माज यूटूब चैनल एक्सिलेंट सक्सेस ग्रूप तो स्टूड़न आज हम डिसक्स करेंगे क्लास 7 में चक्टर 9 गैस्टनल नमर की एक्साइज 9.2 क्टो नमर 3 में दिरका Find Product हमें इनका प्रोड़न करना है स्टूड़न तो स्टूड़न इन प्रोड़न को करने से पर आपको कुछ बेसिक रूल का पता होना जरूरी है देखो प्लस के डिजिट को मल्टिप्लाइ करेंगे प्लस के डिजिट के साथ तो आंसर आएगा प्लस में नेगटिव डिजिट को मल्टिप्ला करेंगे नेगटिव डिजिट के साथ तो भी आंसर आएगा पॉजिटिव में नेगटिव नंबर को मल्टिप्ला करेंगे प्लस के साथ तो माइनस में आएगा plus digit को multiply करें minus तो answer हमारा minus में आएगा उन मिलाके हमारे answer आएंगे ये 4 same sign होंगे answer positive में ही आएगा तो यहां देखो ये plus का है plus into minus minus होगा 97 634 2 8 अगर ये cancel हो रही है तो इनको cancel करो digit common table सा कि नहीं होड़ी तो इंपिस को छोड़ दो नीचे कुछ नहीं वनमाल लेंगे प्लस का, प्लस इंटू माइनस माइनस 3 नाइन जा 27 अपॉन में 10 यह आंसर हो जाएगा हमारा 27 अपॉन में 10 हो जायागा अब देखो इसका पार्ट नमबर 3 यह माइनस का, कुछ निशान यह तो प्लस का माइनस इंटू माइनस होता है 6 नाइन जा 54 11 फाइवजा 55 अंसर हो जाएगा 54 अपॉन में 55 अगला पार्ट देखो फॉर्थ पार्ट, यह प्लस का है, यह माइनस का प्लस इंटू माइनस माइनस 3 तू जा 6, 75 जा 35 इसका अंसर ही हो जायागा ठीक है अगला part देखो हमारा थीक, दोनों एडिजित प्लस गें 3, 2 सा 6, 11, 5 सा 55, अनसर हो जाज़के 6 अपॉन में 55 अगला part देखो यह minus का है minus का 5 हो minus का 5 है ठीक हो, 3, 5 सा 15 plus, minus, minus, ठीक है 5, 3 सा 15, plus, minus, minus 15 में 15 का निपार तेंगे 15 बन सा 15, minus से minus cancel हो जाएगा answer हो जाएगा plus में 15 बंजा 15 होता है minus में minus का डिवाइड जाएगा positive का हो जाएगा clear minus minus के बातर plus होता है यह हमारा question number 3 यहाँ पे complete होता है अब हम discuss करेंगे question number 4 को question number 4 करने का तरीका देखो divide करना हमें नीचे कुछी नहीं वन मान लो divide करने बड़ा simple चा तरीका है divide को change कर दो multiply में और जो भी digit होगा मारा 2 by 3 तो इसको कर दो reciprocal 2 by 3 है तो 3 by 2 कर दो ठीक है नीचे कुछी नहीं वन मान लिया 4 3 जा 12 यह minus का यह plus का minus plus minus होता है 2 1 जा 2 2 का double 12 तो पड़ा 2 6 जा 12 minus है तो minus लगा दो यह हमारा first part हो गया नीचे कुछी नहीं वन मान लिया minus का 3 by 5 divide को multiply में कर दो 2 by 1 का 1 by 2 अब देखो 3 1 जा 3 5 2 जा 10 हो गया second part complete third part देखो नीचे कुछी नहीं वन मान लिया minus का 4 upon 5 divide को multiply में चिंग कर देंगे इसका reciprocal के तो हो जागा minus का 1 upon में plus minus minus होता है minus से minus कट गया answer हागा 4 upon में 15 हो गया अब discuss करेंगे इसका part number 4 तो student part number 4 में दे रखा minus का 1 by 1 divide को multiply में चेंज कर देंगे 3 by 4 है तो 4 by 3 कर देंगे इसको जिखो दोनों में 4 का divide जा रहा 4 1 जा 4 4 2 जा 8 minus निशान कुछी ने तो plus का होगा minus plus minus होता है 1 1 जा 1 2 3 जा 6 answer हो जागा हमारा minus का 1 upon में 6 4th part हो गया 5th part divide को multiply में चेंज कर देंगे 1 by 7 को 7 by 1 कर देंगे ठीक ये minus का निशान ये तो plus का होगा minus plus minus होता है 7 2 जा 14 13 जा 13 part number 5 हो गया हमारा 6 देखो minus का 7 by 12 divide है तो multiply कर देंगे 13 upon में minus का 2 clear अगर कोई किसी से cancel हो रहा तो कर दो नहीं हो रहा तो directly multiply कर दो minus into plus क्या होगा minus 13 साथ है क्या आँवे plus into minus minus होगा 12 2 is a 24 minus से minus cancel हो गया 91 upon में 24 ये इसका answer हो जाएगा ठीक अब इसकस करेंगे part number 7 3 upon में 13 divide को change कर देंगे multiply में कितना हो जाएगा 65 upon में minus का 4 अगर कोई कट रहा है तो काटो देखो इसका पूरा पूरा पूर्ट रिवाड़ जाएगा 13,5 ये 65 कितना होगा 3 into 5 and 1 into minus का 4 3,5 जा 15 4 बन जा 4 तो plus minus minus ही हो गया minus है आप नीचे लगा लो या उपर लगा लो student आपको question समझ में आगया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like करें share करें comment करें और चैनल को जरू subscribe कर लें